असलाम वालेकुम दोस्तों तो कैसे आप सब लोग उमीद होगी आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और अपने घर में होगे जैसे कि वीडियो के टाइटल वीडियो की दिस्क्रिप्शन और वीडियो के थमने पर देखर आपको पताशाल क्या होगा कि आज हम लोग किस चीज के बार में वीडियो बना रहे हैं तो जी हाँ आज हम वीडियो बना रहे हैं किस तरीके से हम लोग मुर्गी को हलाल करते हैं और किस तरीके से हम उस मुर्गी को गोश्च बनाते हैं तो वीडियो होने वाली बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो को लास्त तक देगेगा वीडि तो यह हमारे भाई मुर्गी को काट रहे है तो आप दे सक ते है शटे के आज मी देखेना सबॉते है दुसरी मुर्गी है और किस तरीके से काट है भाई इतने असानी से कैसे पकड़ते हैं सर हमें एक तरह कर पकड़ के दिखा नहां से कंबिनेशन में विलेठाटा क्याति नहां फर पर्णा में हैं सब्सेक्ति के पहले हमें पर पकड़ने हैं दोनों आथों के साथ Lors पकड़न में थो आप मैं ना साथ में इसकी कङरदन पकड़ लेसा तो दोस्तो यह तरीका है तरीका है तरीका से मुर्गी को काटने का तो दोस्तो आप देख सकते हैं कि मुर्गी हलाल हो चकी है तो अभी किस तरीके से हमने इसका गोश्ट बनाना है यह तरीका हम समझ लेते हैं सर से सबसे पहले हमने इनकी टांगे काटनी है तो आप देख सकत पर काटे हैं तो भी आप देख सकते हैं किस सरी के से इस बिलकु आरान समझाए है हमारे ओडियन्स को आप देख सकते हैं किस तरीके से लिए उतार रहे जिल्द है उतार रहे हैं नमाया गोश्ट नज़र आ रहा है तो दोस्तों यह है दूसरी मुर्गी तो आप देख सकते हैं किस तरीगे से इसके जिलुतारी जा रही है सारी जो देसी मुर्गी होती है इस पर थोड़ा टाइम लगता है ना तक्त होती है ठीक आप देख सकते हैं कितने असानी से इसके जिलुतारी जा रही है अब इसका गोश्च बनाया जाएगा वो भी हम आपको दिखाते हैं तो दोस्तों यह आप देख सकते हैं अंदर का जितना भी गंदवन्द है मुर्गी का वो निका रहे हैं सर्स को क्या कहते हैं कलेजी यह कलेजी है यह पोटा है मुर्की को बेलकुल पाक साफ करके फिर उटना जाता है यह ना खाने वाली चीज है मुर्की में एक ऐसी चीज होती है कि अगर भड़ चाहिए तो इसका पुरा घोश्च खराब जाता है यह नहीं है तर फंसर हुआं इसको पिता कहता है इसको पिता आइ है इसको पिता कहते है टीख तो यह दोनों मुर्यां जाPl रागे हैं शाफ हो चुकी है अब ready to क्या कहते है इसको? वेठ उकशन बीद उंका तो दोस्तों यह देख सकते हैं कि इसको पिता हम है और हमने 1,000 रोपीस की बोला तके हैं 1,000 पै की हमें मुर्गी चाहिए तो पी उसके के हमें मिलेगी तो अभी आप देख सिकते हैं ये हो गई है 912 रोपे की 1,000 रोपे की 1,004 पै 1,002 रोपे 1,000 रोपे तो दोस्तो अब भी हम इसकी बहुत अच्छे तरीके से सफाई करेंगे बलके हम नहीं करेंगे भाई करेंगे जो कि बहुत बड़े कारिगर बंदे हैं बहुत दूर से अपॉइंट किया है इनको और भी आप देख सकते हैं किस तरीके से गोश्ट की कटिंग हो रही है ब्राए रास आपको हम दिखा रहे हैं अभी चर्वी बर भी निकाली जा रही है और खालिस गोश्ट को अलग किया जा रहा है दोस्तों ये लैक पीस है आप देख सकते हैं तो अभी आप देख सकते हैं मुर्गी किस तरीके से इसका गोश्ट बनाना है सबसे पहले हमने ये हिसा काटना है और बीच में से काटना है सेंटर में से काटना है और काटते जाना है आप देख सकते हैं किस तरीके से गोश्ट काटा जा रहा है बहुत ही असान तरीका है और सफाई किस तरह किये जा रही है देख रहे हैं बहुत अच्छे तरीके से पीसिस बनाए जा रहे हैं दोस्तो आज 400 पे किलो है चिकन की प्राइस भरती हुए आप देख सकते हैं बहुत जादा तेली से चिकन की प्राइस इंक्रीस होती है दिन बादिल यह एक और लेक पीस है दोस्तो अभी यह सीने का गोश है इट इस बोलनेस गोश दोस्तो सर यह चर्वी है यह चर्वी है यह दिल है मुर्गी के दिल में भी हार्ट होता है दोस्तो मुर्गी के दिल में भी दिल में भी दिल होता है अब देख सकते हैं इसको बिल्कुल भीच में से काटा है और अभी चोट चोटी पीस किये जाएंगे गोश के दोस्तों यह चीज़े सीखने वाली होती है अब यह गोश देखेंगे बिल्कुल गोश है कोई हड़ी नहीं है इसे हम कहते हैं सीनिया का गोश हला सर्थ यह इसकी गर्दन है और यह उसका एक रिस्स है जो के अभी पिछली बार काटा गया है यह गंदगी निकाली जा रही है और खारिज गोश को मैसर किया जा रहा है तो दोस्तों आप देख सकते हैं गोश कट चुका है पीसिस हो चुके हैं अब पैकिंग की तरफ है कि भई शापल में डाला जाए तो दोस्तों उमीद होगी आप सब लोगको मेरी वीडियो पसंद आये